नमस्कार साथियों, प्रीलिम्स बूस्टर प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपका NIRANKAR और राज्य व्यवस्था के एक प्रश्न पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और ये प्रश्न लिया गया है फंडामेंटल राइट से, मौलिक अधिकार से। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपयुक्त में से कौन सा या से कथन असत्य है, यानी गलत कथन की पहचान आपको करनी है। पहला कथन दिया है, न्यायिक पुनरावलोकन शब्द का उल्लेख संविधान में नहीं है, बल्कि संविधान में यह अप्रत्यक्ष रूप से दिखाई देता है। मतलब ये कह रहा है कि जो हमारा भारतीय संविधान है इसमें जुडिशियल रिव्यू वर्ड का प्रयोग नहीं किया गया है, न्यायिक पुनरावलोकन शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, बल्कि यह इनडायरेक्टली दिखाई देता है। तो आप न्यायिक पुनरावलोकन क्या होता है पहले समझो। न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब ये होता है कि संसद के द्वारा कोई भी कानून अगर बनाया जाता है तो न्यायपालिका यानी सुप्रीम कोर्ट उसका रिव्यू करेगी कि यह कानून सही है या नहीं सही है। अगर सही है तब तो ठीक है, नहीं सही है तो उसको क्या कर देगी, उस मात्रा तक वो शून्य कर देगी या उसको खारिज कर देगी। यही है न्यायिक पुनरावलोकन। तो अब ये कह रहा है कि इस शब्द का उल्लेख नहीं है। यह बात तो सही है कि संविधान में जुडिशियल रिव्यू वर्ड नहीं लिखा गया है, इसका मतलब ये अप्रत्यक्ष रूप से ही है। जैसे आप देखेंगे आर्टिकल तेरह, आर्टिकल एक सौ सैंतीस, आर्टिकल दो सौ छियालीस, ये तीन ऐसे अनुच्छेद हैं जिनमें जुडिशियल रिव्यू जैसी प्रक्रिया का वर्णन है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं, अनुच्छेद तेरह क्या कहता है कि राज्य ऐसी कोई भी विधि या कानून नहीं बनाएगा जो मूल अधिकार को ख़त्म करते हों या मूल अधिकार को कम करते हों। अगर राज्य ऐसा करता है तो सुप्रीम कोर्ट न्यायालय उसको क्या कर देगा, उसको सस्पेंड कर देगा या उस मात्रा तक शून्य कर देगा। इसी प्रकार से एक सौ सैंतीस में न्यायपालिका को अधिकार दिया गया है कि वह कोई भी बनाए गए संसद के कानून पर निगरानी रखे, उसका रिव्यू करे, उसको, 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 आ, उसका पुनरावलोकन करे। इसी प्रकार से दो सौ छियालीस में जो केंद्र और राज्य संबंध की बात है, संघ, संघ, संघ से संबंधित मामले हैं, इसमें कह रहा है कि इसमें किसी भी प्रकार के मामले में, चाहे वो केंद्र कोई कानून बनाए, चाहे राज्य कुछ करता है अगर उसमें, तो उस पर भी जुडिशियल रिव्यू का अधिकार दिया गया है सुप्रीम कोर्ट को। तो कुल मिलाकर के अप्रत्यक्ष रूप से ही है, इस शब्द का उल्लेख स्पेशली नहीं किया गया है। तो इस आधार पर यह कथन क्या है, सत्य है। अब देखते हैं दूसरा कथन दिया गया है, पृथककरणीयता का सिद्धांत एवं आच्छादन का सिद्धांत संविधान के अनुच्छेद तेरह से संबंधित है। यह बात सही है, लेकिन हमें यह समझना है कि क्या होता है पृथककरणीयता का सिद्धांत, यानी पृथक करणीयता का सिद्धांत। तो इसमें ध्यान दीजिएगा, जब भी कोई नया कानून बनता है और अगर उस कानून की धाराएं पुराने कानून से मैच नहीं करती हैं तो ऐसे में कानून जो संविधान है उस संविधान की वह वह धाराएं जो इससे मैच नहीं करती हैं, जो अंतर्विरोध पैदा करती हैं, उन उन धाराओं को समाप्त कर दिया जाएगा, पूरे संविधान को समाप्त नहीं किया जाएगा। इसी प्रकार से एक और है आच्छादन का सिद्धांत। इसका मतलब यह है कि आप जानते हैं स्वतंत्रता से पहले से बहुत से कानून देश में चल रहे हैं, मान लो वो ए हैं, अब कोई नया कानून बन रहा है, बनते ही जा रहे हैं, जैसे सूचना का अधिकार बनाया गया तो बहुत सारे नए कानून बन रहे हैं। अब पता चला कि ए और बी में कॉन्फ्लिक्ट हो गया, एक ही जैसे कानून है और दोनों में अंतर्विरोध हो गया, तो ऐसे में बी मान्य होगा और ए जिस मात्रा तक इससे मैच नहीं करेगा उतनी मात्रा तक ये क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ये है आच्छादन का सिद्धांत और इन दोनों का संबंध है आर्टिकल तेरह से। तो इस आधार पर यह कथन भी क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। फिर कह रहा है विधि के समक्ष समता ब्रिटेन से और विधि का समान संरक्षण यूएसए से ग्रहण किया गया है। अब ध्यान दीजिए, ये वास्तव में आर्टिकल चौदह से संबंधित मामला है। अब ध्यान दीजिए, अगर हम आर्टिकल चौदह की बात करें तो इसमें दो बातें कही गई हैं, विधि का, विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण, ये दो बातें कही गई हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये लिया गया है ब्रिटेन से और यह लिया गया है यूएसए से। विधि के समक्ष समता का मतलब क्या होता है, इक्वलिटी बिफोर लॉ है ये, यानी कि कानून के नज़र में चाहे वो किसान हो, डॉक्टर हो, वकील हो, इंजीनियर हो, सब बराबर होंगे, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये है इक्वलिटी बिफोर लॉ। वहीं पर ये कह रहा है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, विधि का समान संरक्षण। इसका मतलब समान परिस्थितियों में समान कानून होगा और असमान परिस्थितियों में असमान कानून होगा। जैसे अगर हम देखें प्रेसिडेंट है तो प्रे प्लस गवर्नर को अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के तहत कुछ विशेषाधिकार दिए गए हैं। इसी प्रकार से अनुच्छेद 105 में संसद के सदस्यों को विशेषाधिकार दिया गया है। अनुच्छेद एक के तहत विधानमंडल के सदस्यों को कुछ विशेष अधिकार दिया गया है, तो वो विशेष हो गए समाज में। अब ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति की गाड़ी से कोई एक्सीडेंट हो गया तो तुरंत वहाँ पर हवलदार पकड़ करके उसको बैठा लेगा, ऐसा तो नहीं होगा। लेकिन अगर आपकी गाड़ी से हो गया एक्सीडेंट तो आपको हवलदार बैठा लेगा। यानी कि यहाँ पर असमान परिस्थितियाँ हैं, तो समान परिस्थिति में समान कानून और असमान परिस्थिति में असमान कानून, यही है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, विधि का समान संरक्षण। और ये संबंधित है किससे? अनुच्छेद चौदह से। तो इस आधार पर अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि यह भी कथन क्या है, सत्य है। इसके बाद संविधान के अनुच्छेद 105 में संसद के सदस्यों को कुछ विशेष अधिकार दिया गया है। तो अभी हमने बताया कि अनुच्छेद 105 के तहत संसद के सदस्य यानी कि जो राज्यसभा के, लोकसभा के जो सदस्य हैं उनको कुछ विशेष अधिकार दिया गया है। अब वो विशेष अधिकार कौन-कौन से हैं, जब ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पर सारे हम विशेष अधिकारों को इनके समझाएंगे। तो इस आधार पर देखा जाए तो यह भी कथन क्या है, यह भी कथन सत्य है। तो पूछ रहा है कि कौन से कथन असत्य हैं, तो असत्य में कह रहा है पहला कथन सत्य है, दूसरा भी सत्य है, तीसरा भी सत्य है और चौथा भी सत्य है, यानी उपयुक्त में से कोई भी नहीं है, यानी सारे कथन सही हैं। Thank you.